C.I.E.T. N.C.E.R.T. प्रस्तुत करते हैं कारिक्रूम दुख का अधिकार समाज कई बार अलग-अलग आधारों पर लोगों को बांटता रहा है कभी धर्म और मजब के लिए, कभी सामाजिक और आर्थिक असमानता के नाम पर अक्सर हमारी वेश-भूशा ही समाज में हमारे अधिकारों को तै करती है एक और ये हमारे लिए बहुत से रास्ते खोल देती है तो दूसरी और जब भी हमारा मन किसी गरीब की अनुभूतियों को समझने की कोशिश करना चाहता है हमारी पोशाक एक बंधन सबन कर हमारी संबेद्राओं पर हवी हो जाती है इस वर्ग संघर्ष की चेतना को यश्पाल ने दुख के अधिकार कहानी में बहुभी उभारा है ये सच है कि दुख की अनुभूति हर व्यक्ति को एक जैसी होती है उसका दिल तूटता है मगर ये कैसी मानवियत रास्ती है कि निर्धन को दुख मनाने का भी अधिकार नहीं होता और नहीं उसके पास इसका समय होता है क्यूंकि उसके जीवन का मूल प्रश्न रोटी से जुड़ा रहता है जिसके सामने समवेदनाओं या भावनाओं की शायद कोई जगा नहीं होती इस कहानी की शुरुवात कुछ इस तरह से होती है अरे ये महिला क्यों रो रही है इसके विलाप का क्या कारण हो सकता है खर्बूजे का टोक्रा लिए बैठी है और अपना मुँ घुटनों में छिपाए रोए जा रही है मन कर रहा है इसके पास जाकर पूछू पर लोग क्या कहेंगे मुझ पर फप्तिया कसेंगे कहां ये खीमती पोशाग पहने मेरी छवी और कहां ये मलिन कपनों वाले इस्त्री चाहकर भी मैं उसका दुख बांटने में असमर्थ हो रहा हूँ ये हमारे समाज की कैसी विडम बना है आरे बाबो जी जाई ही अपनी राह सोच क्या रहे हैं ये तब बड़ी बेसरम है अभी कल ही इसके जवान बेटे की मौत हुई है और आज ये बाजार चली आई सौदा बेशने अरे मिया लाहौल विलाकुवत क्या जमाना आगया है खुदा खेर करे कल जुग है घोर कल जुग इन जैसे लोगों के लिए रोटी कमाना ही जैसे सब कुछ है बस रोटी मिल जाए किसी भी तरह ना मा बेटे का रिष्टा ना कोई धरम करम तभी तो अगले ही दिन आ गई माल बेचने अब इसे कौन बताए कि इसकी घर में सू तक लगा है ऐसे में इसके खरबूजे खाने से किसी का धरम कैसे बचा रह सकेगा ए भगवान किस कदर कोस रहे हैं सब इस बेचारी को क्या सब संबेदना शून्य हो गए है इसने अपना जिगर का टुकडाक होया है क्या इसे क्या इसे दुख मनाने का भी अधिकार नहीं है जरा चलकर आसपास पूछता हूँ आखिर इसके बेटे को हुआ क्या था हाँ इन माशाय से पूछता हूँ जरा सुनिये श्रीमान जे बावोजे आप बताईए कि इस महिला ने अपना बेटा कैसे खोया लगता है आप यहां नैने आये हैं ये बुडिया मंडी में हर रोज आती है इसका लड़का सहर के पास डेड़ भीगा जमीन पर खेतों में सबजी बोने का काम करता था इसी से इसके परिवार का गुजारा चलता था लड़का कभी खुदायाता था और कभी खरबूजों की टोकरी उठाकर मा को दे जाता था यही सेलसला बरसों से चल रहा था तो फिर? परसों सुभा सुभा जब वो खरबूजे तोड़ने गया तो उसका पैर साप पर पड़ गया हाँ और साप ने उसे डस लिया बुडिया ओजा को बुला लाई ना जाने उसने कितने मंतर फूके पर इन सब उपायों से कुछ ना हुआ डॉक्टर के पास जाने की हैसित नहीं थी सो इसका बेटा भगवाना चला गया अब पूजा की भी तो धान दक्षना का मसला भी उठा घर में जो अनाज था साब दक्षना के भेट चड़ गया रह गये रोते कलबते इसके बेटे के दो बच्चे पतनी भला हो समाच के पाखंडी पंडितों ओजाओं का चाहे कुछ भी हो अपनी जोली भरना नहीं भोलते किसे परवा है उस दीन दुख्यारी मा की मनवैथा की उन भोले मासुम बच्चों के रुदन की और उस विद्वा की जो कई दिनों से बुखार में तप रही थी कौन लेगा इन सब की खबर इस प्रश्न पर समाच मौन रह जाता है इनका रुदन गुश्टा रह जाता है अनंत दिशाओं में हे भगवान उठा क्यूं नहीं लेता मुझको उठा ही क्यूं नहीं लेता इस गहन पीडा में भी मा को चिंता थी अपने बेटे भगवाना का तन धकने की उसके लिए नया कपड़ा लाने की चाहे उनके हाथों में बजे खुचे मामूली जेवर छन्नी ककना भी क्यूं न पिक जाएं भूगे बच्चों को ढड़स भी बढ़ाना था लो बच्चों खर्बूचा खालो चुपो जाओ मैं हूँ न मैं तुम्हारा खयाल रखूँगे और फिर दुस्ताहसी बुढ़िया अपने बेटे के लाए हुए खर्बूजे समेट कर बाजार में बेचने चलती थी किसी मानविय सम्वेधना की शायद वो हवक्तार नहीं थी दुनिया ने उसे निर्मोही और पत्थर दिल करार दिया था फिर भी वो मुस्तैत थी बेटे को अंतिम विदा देने के लिए पर इससे भी पहले उसके सामने बड़ा करूर प्रश्न था रूटी का कैसा है ये सामाजिक ने आये अचानक मुझे याद आई अपने पडोस में घटी एक घटला की जिसमें एक संपन्न परिवार की महिला के साथ भी कुछ ऐसे ही घटा था धाई तीन वहिने तक डॉक्टर उसकी सेवा में लेगे रहे उसकी मूर्चा को ठीक करने के लिए उस समय तमाम शहर उसके दुख में दुखी था वो अमीर थी उसके इर्द गिर्द एक सब्भर समाज की चटर चाया थी संपन्नता ने सब अधिकार उसे सौन दिये थे क्या पता इस बुढ़िया जैसी हजारों गरीब महिलाएं कौन-कौन सी यातनाओं से आज भी गुजर रही हूँ मेरा मन कितना चाह रहा था कि उस बुढ़िया के कंधे पर संथवना का हाथ रख दू उसे भी दुख का अधिकार मिल जाए पर ऐसा कर न सका दुख का अधिकार अभी आप सुन रहे थे ये कारिक्रम प्रतिभागी कलाकार थे प्रवीन शर्मा, सुनील लोहिया, नीरत शर्मा और ममता मलकानी वाचनस्वर, परवेज गौहर विशय सैयोजन, प्रोफेसर संध्या सिंग, दॉक्टर संजय सुमन, दॉक्टर प्रमोध दुबे, प्रोफेसर चंद्रा सदायत, श्री नरेश कोहली और दॉक्टर नीलकंट कुमार मार्गदर्शन, वंदना अरिमर्दन, ध्वनियंकन, बटिलैंग लिंग्टो, ध्वनि संपादन, निर्माण तथा निर्देशन, मयंक थपलियाल, एवं प्रस्तुति, CIET, NCERT, नैदिल्ली